दोस्तों, welcome to my channel Ujala's Gardening Tips. दोस्तों, आज मैं बात करूंगी purslane Plant के बारे में। ये एक बहुत ही खूबसूरत समर फ्लावरिंग प्लांट है। जैसे ही गर्मियाँ शुरू होती है, पूरी गर्मियाँ, पूरी बरसात और ठंड शुरू होने से पहले तक ये जो प्लांट है बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है। ठंड में ये प्लांट डोरमेंसी में चला जाता है, उस समय इसकी ग्रोथ बिल्कुल रुक जाती है, पर जैसे ही गर्मियाँ शुरू होती है वापस इसमें नई ग्रोथ शुरू हो जाती है। उस समय आप इसे कटिंग से इजीली प्रोपगेट कर सकते हैं। और इस समय बरसात शुरू हो चुकी है, आज जुलाई की आठ तारीख है, तो इस समय अगर आप इसे कटिंग से लगाते हैं तो इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा तेज़ी से निकल कर आती है। तो कटिंग से आप इजीली इसे प्रोपगेट कर सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगता है ये दिखने में, भर भर कर इसमें इस तरह से फ्लावर्स आते हैं। इसकी बहुत सारी अलग-अलग कलर की वैरायटी आपको नर्सरी में मिल जाएंगी, आप लाकर इजीली लगा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं बरसात के दिनों में हमें इसकी किस तरह की केयर करनी है, हमें इसे बरसात के पानी में रखना है या उससे बचाना होता है। तो क्योंकि ये एक सकुलेंट वैरायटी का पौधा है, हमें इसमें पानी कम डालना होता है। लेकिन अगर आपने वेल्डन मिट्टी बना रखी है, वेल्डन मिट्टी यानी ऐसी मिट्टी जिसमें पानी बिल्कुल भी रुकता ना हो, तो आप इसे डायरेक्ट बरसात के पानी में भी रख सकते हैं। बरसात के पानी से इसकी ग्रोथ और अच्छे से निकल कर आती है। हाँ, अगर आपने इसके लिए वेल्डन मिट्टी नहीं बना रखी है तो आपको इसे बारिश के पानी से हटा कर रखना होता है, ताकि अगर इसमें पानी होल्ड होगा तो इसकी जो ब्रांचेस गलने लगती है और ये प्लांट ख़राब हो जाता है। तो आप इसके लिए बिल्कुल वेल्डन मिट्टी बनाएं। आप एक हिस्सा इसमें सैंड ज़रूर मिलाएं, सैंड या बजरी मिला सकते हैं इसकी मिट्टी में। आप एक हिस्सा गार्डन सॉइल ले लें, एक हिस्सा इसमें कंपोस्ट मिला लें और एक हिस्सा आप इसमें सैंड मिला लें। आपके पास अगर मोटी वाली बजरी हो तो आप उसे भी ऐड कर सकते हैं। इसके लिए ये एक परफेक्ट सॉइल मिक्सचर बनकर तैयार होता है। तो इस तरह की सॉइल मीडिया में आप अपने purslane Plant को लगाएं और इसे कटिंग से ग्रो करना बहुत आसान होता है। आप इस तरह से इसकी छोटी-छोटी कटिंग को लेकर आप लगा लेंगे तो इस समय इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा तेज़ी से निकल कर आती है, तो आप इसे ज़रूर लगाएं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसे कौन सा फर्टिलाइज़र देना है। तो इस प्लांट को कोई ज़्यादा हेवी फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। जब आप इसके लिए मिट्टी बनाएं तो उसमें आप कंपोस्ट ज़रूर मिला लें, वो इसके लिए इनफ होता है। इसके अलावा और इसे कोई फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपका प्लांट फ्लावरिंग नहीं कर रहा है तो या तो आपने उसमें ज़्यादा पानी डाल रखा है या फिर आपने उसे कोई ऐसी जगह रखा है जहां इसे पूरे दिन भर की अच्छी धूप नहीं मिलती हो। सबसे पहला जो इसके लिए फर्टिलाइज़र है वो है सनलाइट। आप इसे जितनी ज़्यादा सनलाइट में रखेंगे ये प्लांट उतनी ही ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा। तो आप इसे फुल सनलाइट वाली जगह पे प्रेस करें और आप इसे पानी कम डालें, क्योंकि ये एक सकुलेंट वैरायटी का पौधा है, ये अपने पत्तों में पानी को स्टोर करके रखता है।
तो आप इसे पानी कम दें और इसके लिए बिल्कुल भी वेल ड्रेन सॉइल बनाएं और उसमें आप अपने प्लांट को लगाएं। अगर इसके बावजूद भी आपका प्लांट फ्लावरिंग नहीं कर रहा है तो आप इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर दे सकते हैं। इसे पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र पसंद है तो आप इसे बनाना पील फर्टिलाइज़र या फिर अनियन पील फर्टिलाइज़र बनाकर दे सकते हैं। उससे ये प्लांट बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करना शुरू कर देगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि इस प्लांट को ज़्यादा से ज़्यादा बुशी कैसे हम बना सकते हैं। तो पिंच करके आप इस प्लांट को बहुत ज़्यादा बुशी शेप में डेवलप कर सकते हैं। जितनी भी इसकी ब्रांचेस है जिसमें फ्लावर्स आकर सूख चुके हैं, सारे डेड फ्लावर्स को आप इस तरह से पिंच करके हटा दें तो फिर यहाँ से दो नई ब्रांचेस आएंगी और इस तरह से आपका जो प्लांट है एक बुशी शेप में डेवलप कर जाता है। अब मैं आपको इसकी कटिंग भी दिखा देती हूँ। करीब पंद्रह दिन पहले मैंने इस प्लांट को कटिंग से ग्रो किया था। इसकी ये वाली पोट में जो प्लांट है आप देख सकते हैं, ये मेरा डोरमेंसी में ये बचा हुआ एक प्लांट रह गया था, तो इसी की कटिंग लेकर मैं पंद्रह दिन पहले मैं इसमें लगाई थी। पुराने प्लांट जो हमारे बचे रह जाते हैं उसकी ग्रोथ उतनी अच्छी नहीं हो पाती है, लेकिन जब उसी की कटिंग हम दूसरे पोट में लगाते हैं तो वो कटिंग बहुत तेज़ी से ग्रो करती है और ख़ासकर इस समय बरसात के दिनों में आपकी कटिंग बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करेगी, तो आप इसे कटिंग से ज़रूर लगाएं। मैं पंद्रह दिन पहले इसकी कटिंग लगाई थी और आप देख सकते हैं मेरा जो प्लांट है कितने खूबसूरत बुशी शेप में डेवलप कर चुका है। बहुत ज़्यादा ये दिखने में खूबसूरत लग रहा है, तो आप इस तरह से इसकी कटिंग ज़रूर लगाएं। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। Thanks for watching.